बच्चों, आज हमें रिक्तियों के बारे में पढ़ना है, जिसे इंग्लिश में voids कहते हैं। रिक्तियों मतलब, रिक्तिकाओं का मतलब खाली स्थान होता है। जो हमारे क्रिस्टल्स होते हैं, ठोस के क्रिस्टल्स, वो क्लोजली पैक्ड होते हैं, बहुत अच्छे से एक पार्टिकल्स पास पास होते हैं, अत्यंत प्रभावशाली संकुलन पाया जाता है उनके अंदर, मतलब बहुत पास पास होते हैं, लेकिन तब भी उनकी में थोड़ा थोड़ा स्थान खा-, शेष खाली रह जाता है। उन्हीं स्थानों को, खाली स्थानों को रिक्तिकाएं कहते हैं, जिन्हें voids कहते हैं। तो क्रिस्टल में घटक कण अत्यंत प्रभावी संकुलन के पश्चात भी क्रिस्टल में कुछ रिक्त स्थान शेष रह जाता है, जिन्हें voids कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में स्क्वायर क्लोज पैकिंग में जो पैकिंग एफिशिएंसी थी 52.4% थी, इसका मतलब बाकी 48% जगह खाली है। एस सी पी में 74%, इसका मतलब बाकी स्थान खाली है। और आपने भी बॉडी सेंटर में देखा था 68%, इसका मतलब कुछ ना कुछ स्थान खाली ज़रूर होता है। अब उन्हीं रिक्तियों के बारे में पढ़ना है। रिक्तियाँ कितने प्रकार की होती हैं, हम आपको तीन प्रकार की रिक्तियों के बारे में पढ़ाएंगे। त्रिकोणीय रिक्तियाँ। त्रिकोणीय रिक्तिकाएँ का निर्माण तब होता है जब एक परत के जो घटक कण होते हैं कुछ इस तरह से व्यवस्थित हों। आप देखेंगे यहाँ पर ये एक ही परत है, इसमें ये तीन घटक कण हैं हमारे पास। इन तीन घटक कणों का जब हमने रखा तो इनके बीच में ये जो वाइट पोर्शन नज़र आ रहा है आपको, इसे हम रिक्तिकाएं कहते हैं। आप देखेंगे ये एक रिक्तिका है, यहाँ पे दूसरी रिक्तिका, ये तीसरी, चौथी, पांचवी, एक तरह, इस तरह से एक ही परत में कई सारी रिक्तिकाएं हैं। इन्हें त्रिकोणीय कहते हैं क्योंकि ये ट्रायंगल टाइप का है। आप देखें यहाँ पर तीन मैंने पॉइंट बना दिए, तीन घटक कण हैं हमारे, उनके बीच में ये जो पोर्शन नज़र आ रहा है ये हमारा रिक्तिका है। त्रिकोणीय है, त्रिकोण टाइप का बना हुआ है, इस वजह से इसे हम त्रिकोणीय रिक्तिकाएं इंग्लिश में ट्रायंगुलर voids कहते हैं। तो एक ही परत में तीन घटक कणों के आपस में मिलने से त्रिकोणीय रिक्तिकाओं का निर्माण होता है। ये दो टाइप के होते हैं, एक तो ये बनाया मैंने आपके लिए, और इधर देखिए ये इसमें इसमें ये फ़र्क है, दोनों एक दूसरे के उल्टे होते हैं। हम्म, ये टी शेप, शेप में है, ये उल्टे टी शेप में है। देखिए टी बना हुआ है, यहाँ पे भी देखो टी बना हुआ है। हम्म, तो वर्टिकली अपोजिट हैं ये, ये दो, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट, सॉरी, एक दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, हम्म, डायरेक्शन में। दूसरे प्रकार की रिक्ति के बारे में पढ़ लेते हैं, जिसे हम चतुष्फलकीय रिक्तिकाएं या टेट्राहेड्रल रिक्तिकाएं कहते हैं। चतुष्फलकीय चार फलकें होंगी इसकी, इस प्रकार की रिक्तिकाओं का। अच्छा, ये कब निर्माण होता है? जैसे मैंने एक त्रिकोणीय रिक्तिकाएं बनाई, एक त्रिकोणीय रिक्तिका बनाई मैंने, ये त्रिकोणीय रिक्तिका है। अब इसके ऊपर जब इस वाले पार्टिकल्स को रख दिया जाएगा, इसके ऊपर कुछ इस तरह से रख दिया जाएगा ये, तो जो खाली स्थान होगा उस खाली स्थान को चतुष्फलकीय रिक्तिकाएं कहते हैं। इन तीन पार्टिकल्स के ऊपर इस चौथे वाले पार्टिकल को रखने पर ऐसा नहीं होगा जो जो रिक्तिका है ट्रायंगुलर voids है, त्रिकोण रिक्तिका, वो छुप नहीं जाएगी, दिखना, हाँ दिखनी बंद हो जाएगी। वो ब, हो आप सोचो कि वो तो इसके ऊपर हमने घटक कर रख दिया, अब तो वो रिक्तिका नहीं रही, भर गई ना, रिक्तिका भरेगी नहीं, वो बस छुप जाएगी, दिखेगी नहीं हमें, रिक्तिकाएं उपस्थित होंगी।
आप अपनी स्क्रीन पर एक चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं का निर्माण होते हुए देख सकते हैं।
इस प्रकार की रिक्ति चार घटक कणों के मिलने से बनती है। तीन घटक कण एक परत में होते हैं और चौथा घटक कण जो है वो उसके ठीक ऊपर वाले परत का होता है। तो चार घटक कणों के मिलने से चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं का निर्माण होता है। अब ये या इसकी डेफिनेशन ये भी हो सकती है कि अगर किसी क्रिस्टल के अंदर चार घटक कण चतुष्फलकीय रूप में व्यवस्थित हैं, चतुष्फलकीय रूप में व्यवस्थित हैं, तो उनसे जो रिक्तिका का निर्माण होता है उसे चतुष्फलकीय रिक्तिकाएं कहते हैं। एक बार फिर से सुन लीजिए, चार घटक कण यदि किसी क्रिस्टल में चतुष्फलकीय रूप में उपस्थित हैं तो उनसे जो भी रिक्तिका का निर्माण होगा उसे हम चतुष्फलकीय रिक्तिका कहते हैं। चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं की संख्याएं जो क्रिस्टल में घटक कणों की संख्या की दुगुनी होती है। यदि किसी क्रिस्टल्स में दो लाख घटक कण उपस्थित हैं तो चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं की संख्या चार लाख होगी, जस्ट डबल होती है। अब नेक्स्ट है अष्टफलकीय रिक्तिकाएं, जिन्हें ऑक्टाहेड्रल voids कहते हैं। इस प्रकार की रिक्तियों का निर्माण दो ट्रायंगुलर voids के मिलने से बनती हैं। दो ट्रायंगुलर voids जो एक दूसरे के वर्टिकली अपोजिट होते हैं। जैसे हमारे पास ये एक ट्रायंगुलर वॉइड है देखिए, और एक इसका ठीक वर्टिकली अपोजिट ट्रायंगुलर voids ये रहा। ये एक परत के voids हैं, रिक्तिका है ट्रायंगुलर voids, ये दूसरी परत की हैं। अब इन दोनों परतों को एक दूसरे के ऊपर आच्छादित करना है, एक दूसरे के ऊपर रखना है। तो मतलब इसे उठाकर इसके ऊपर रख देने पर जिस प्रकार की रिक्तियाँ बनेगी उस रिक्तिका को आप अष्टफलकीय रिक्तिका कहते हैं। जैसे आप इधर देखिए, ये मैंने पहली परत बना दी। अब इस वाले पार्टिकल्स को, इस वाले तीन पार्टिकल्स को इसके ऊपर रखना है कुछ इस तरह से। तो इनके बीच में कुछ स्थान खाली रह जाता है, उस स्थान को अष्टफलकीय रिक्तिका कहते हैं।
ये दो परतें हैं जिन प्रत्येक परत में तीन तीन गोले हैं।
आप इससे समझ सकते हैं।
आप देख सकते हैं इन तीन गोलों के बीच में ट्रायंगुलर वॉइड है, त्रिकोण रिक्तिकाएं हैं। दोनों त्रिकोण रिक्तिकाएं जब एक दूसरे के ऊपर आच्छादित होती हैं, संयोग करती हैं, तो अष्टफलकीय रिक्तिकाओं का निर्माण हो रहा है।
क्रिस्टल में अष्टफलकीय रिक्तिकाओं का जो निर्माण छह कणों के द्वारा होता है। यदि छह कण क्रिस्टल के अंदर अष्टफलकीय ज्यामिति में उपस्थित होते हैं तो उनसे जो भी रिक्तिका का निर्माण होगा उस रिक्तिका को अष्टफलकीय रिक्तिका कहते हैं। ये एक दूसरी डेफिनेशन के तौर पर आप लिख सकते हैं। अष्टफलकीय रिक्तिकाओं की संख्या घटक कणों की संख्या के बराबर होती है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ अष्टफलकीय रिक्तियों की संख्या घटक कणों की संख्या के बराबर होती है। घटक कणों की संख्या, अगर क्रिस्टल में दो लाख घटक कण हैं तो अष्टफलकीय रिक्तिकाएं भी दो लाख होंगी। यहाँ पर एक छोटा सा फॉर्मूला और लिख बता देता हूँ मैं आपको। Small R is equal to zero point four one four capital R, जहाँ स्मॉल आर को रिक्तिकाओं की त्रिज्या कहते हैं, रिक्तिका की त्रिज्या, और कैपिटल आर को घटक कण की त्रिज्या, घटक कण की त्रिज्या। अच्छा, अब यहाँ पे रिक्तिका की त्रिज्या स्मॉल आर होगा, रिक्तिका की त्रिज्या कैपिटल आर घटक कण की त्रिज्या। रिक्तिका की त्रिज्या का मतलब ये हुआ कि जैसे हमारे पास ये खाली स्थान है, तिकोने खाली स्थान, ये मैंने तिकोने खाली स्थान को बना दिया। इस तिकोने खाली स्थान के अंदर एक छोटा सा एक पार्टिकल तो एग्जिस्ट कर सकता है ना, उस पार्टिकल की त्रिज्या स्मॉल आर है। हम्म, ये जो जगह है खाली स्थान, इस खाली स्थान को मैंने बड़ा करके यहाँ प्रदर्शित कर दिया है। इसके अंदर एक छोटा सा पार्टिकल एग्जिस्ट कर सकता है, हो सकता है इसके अंदर पार्टिकल रख सकते हैं, तो कंसीडर कर लें, मान लें, तो उसकी जो भी त्रिज्या होगी उस त्रिज्या को हम स्मॉल आर कहते हैं। तो इसी को ही हम रिक्तिका की त्रिज्या कहते हैं। तो रिक्त अष्टफलकीय फलकों, अष्टफलकीय रिक्तिकाओं की जो त्रिज्या है और घटक कण की त्रिज्या मतलब ये कैपिटल आर, ये कैपिटल आर, घटक कण की त्रिज्या में ये संबंध है। चतुष्फलकीय में भी एक चतुष्फलकियों में भी ये फॉर्मूला पाया जाता है। चतुष्फलकीय का फॉर्मूला लिख लीजिए आप। चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं के लिए small R is equal to zero point two two five capital R. यहाँ पर स्मॉल आर फिर से चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं की त्रिज्या है, इसका मतलब ये चतुष्फलकीय जो रिक्तिका बनी है उसके अंदर एक छोटा सा पार्टिकल अगर मान लें, कंसीडर कर लें, गोलाकार पार्टिकल मान लें, घटक कर मान लें, तो उसकी त्रिज्या स्मॉल आर हुई। और चतुष्फलकीय रिक्तिकाओं का निर्माण करने वाले चार घटक कर, चार घटक कणों से ही चतुष्फलकीय रिक्तियों का निर्माण होता है, उस तो उस चार घटक कणों की जो त्रिज्या है वो आर है। उन घटक का चार घटक कणों में से एक घटक करके त्रिज्या आप यहाँ पे लिख दीजिएगा और ये चतुष्फलकीय रिक्तिका की त्रिज्या निकल के आ जाएगी। अगले लेक्चर में आपको इसके न्यूमेरिकल्स करवाऊंगा, आप उसमें।